जब हम nitration कराते हैं तो उस कंडीशन में जनरली किसी भी बेंजीन के ऊपर या उसका कोई भी डेरिवेटिव होगा उसके ऊपर NO2 positive ये ग्रुप अटैक करता है। अब इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब ये है इलेक्ट्रोफाइल, मतलब हम इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जब नॉर्मल बेंजीन होगा तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप किसी भी जगह इस NO2 group को अटैच करा सकते हो। लेकिन जब हम इसका डेरिवेटिव को यूज कर लेते हैं जैसे aniline, तो aniline में बेंजीन रिंग के साथ अटैच होता है NH2 group, और NH2 group में जो nitrogen है उसके पास प्रेजेंट है lone pair, and the lone pair which is present at nitrogen is present in conjugation with the pi electron of the benzene. That's why the lone pair is donated to the benzene ring. और जब लोन पेयर इस बेंजीन रिंग के अंदर डीलोकलाइज होगा तो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो भी बनेंगे उसमें ortho और para पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज जनरेट होगा। मीन्स ये इलेक्ट्रोफाइल इसी ortho और para पोजीशन पे अटैक करेगा और इस तरीके से हमको ortho और para aniline का डेरिवेटिव मिल जाएगा। लेकिन जो कहानी है वो यहीं पे ख़त्म नहीं होता। इसके साथ जब हम nitration कराते हैं तो इस ortho और para डेरिवेटिव के साथ हमको यहाँ पे कुछ मेटा product भी मिलता है। मीन्स जो NO2 group है वो मेटा पोजीशन पे भी यहाँ पे अटैक करता है, और प्रोडक्ट इसका बहुत थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा फ्रैक्शन में मिलता है। मीन्स जो para वाला आपको पता है सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट मिलता है तो, तो 51% मिलेगा, ये वाला केवल 2% मिलता है, बाकी 47% प्रोडक्ट ये मिलता है। तो आपसे यहाँ से बहुत सारे प्रॉब्लम पूछे जाते हैं, जिसमें पहला प्रॉब्लम तो यही आपसे पूछा जाएगा कि ortho para के साथ ये मेटा product आता क्यों है, और इसके बाद अगर हमको मेटा product नहीं चाहिए तो हम लोग यहाँ पे करेंगे क्या। तो इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करने वाले हैं कि ये मेटा product आया कहाँ से, और इस मेटा product को अगर हम नहीं जनरेट कराना चाहते तो हम यहाँ पे ऐसा क्या चेंज करेंगे जिसकी वजह से मेटा product नहीं आएगा। तो जब aniline का हम लोग nitration कराते हैं तो जनरली हम लोग रिएक्टिंग मिक्सचर में यूज करते हैं कंसंट्रेट HNO3 nitration के लिए, and along with this small fraction of concentrate H2SO4 is also used. H2SO4 is a acid and aniline is basic in nature. That's why in presence of acid, base react with this and form a ion. That ion is called anilinium ion, means NH3 positive. ये अपना H plus इसको डोनेट कर देता है, जिसकी वजह से ये anilinium ion बना लेता है। और इस anilinium ion का जो नेचर होता है वो होता है मेटा डायरेक्टिंग।
मीन्स ये नेगेटिव चार्ज जनरेट करता है मेटा पोजीशन पे, आर्थो पैरा पे थोड़ा सा पॉजिटिव चार्ज जनरेट करेगा, मतलब ये aniline group को कर देता है deactivate. And due to deactivation of the aniline group certain meta product are form along with the ortho and para product, और इसीलिए आपको 47% ये मेटा प्रोडक्ट मिल जाता है। आपसे ये प्रॉब्लम पूछेगा तो उसका आंसर आपको यही लिखना है कि यहाँ पे एसिड के साथ जब रिएक्शन होगा तो anilinium ion बनेगा और वो मेटा डायरेक्टिंग होता है, इस वजह से मेटा प्रोडक्ट मिलता है। अब इस मेटा प्रोडक्ट के फॉर्मेशन को रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, nitration कराने से पहले हम aniline का कराते हैं एसिटाइलेशन। एसिटाइलेशन मतलब हम लोग यहाँ पे एसिटाइल ग्रुप को अटैच कराएंगे NH2 के साथ। अब एसिटाइल ग्रुप जो भी प्रोड्यूस करने वाला होगा उसके साथ हम यहाँ रिएक्शन करा सकते हैं, जिसमें आपको एसिड क्लोराइड मिल जाएगा या फिर एसिटिक एनहाइड्राइड। हम यहाँ पे एसिटिक एनहाइड्राइड को यूज कर रहे हैं, तो एसिटिक एनहाइड्राइड से हम लोग इसका रिएक्शन कराते हैं। तो this one is the acyl group, यही ग्रुप यहाँ पे अटैच हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे प्रोडक्ट मिल जाता है NHCOCH3। अब ये जो प्रोडक्ट होगा उसमें aniline को आपने क्या कर दिया, प्रोटेक्ट कर दिया है बाय the acyl group. तो अभी भी इसका नेचर आर्थो पैरा ही होता है, यानी कि अभी मेटा पोजीशन पे कभी भी NO2 को प्रोसीड नहीं कराएगा। इसलिए अब इस कंडीशन में जब हम इसका कराते हैं nitration, तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट मिलेगा वो हमेशा आपको केवल ortho और para सब्स्टिट्यूटेड मिलेगा। तो आपको यहाँ पे दोनों प्रोडक्ट मिल जाते हैं। अभी रिएक्शन हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि हम लोगों को यहाँ पे तो NH2 group लगाना है, तो इसलिए जो एसाइल ग्रुप हम लोग लगाए थे उसको अब यहाँ से हटा देंगे, इसलिए इसकी हम लोग कर देते हैं हाइड्रोलिसिस। और जब हाइड्रोलिसिस करेंगे वाटर से रिएक्शन तो ये H O H इस तरीके से ब्रेक होगा, तो ये NH2 में कन्वर्ट हो जाएगा, एसिटिक एसिड के फॉर्म में ये बाहर हो जाता है। पैरा वाला प्रोडक्ट हमेशा मेजर प्रोडक्ट होता है इसलिए ज़्यादा मिलेगा, ये माइनर प्रोडक्ट होता है कम मिलेगा। हम इसको चेंज कर रहे हैं तो यहाँ पे आ जाएगा NH2 और पैरा पे NO2 group, ये आपका फाइनल प्रोडक्ट आ जाएगा जब हम nitration कराएंगे किसी भी aniline का आफ्टर the acylation. तो आपसे एक दूसरा सवाल यहाँ पे पूछता है कि जब हम aniline का nitration कराते हैं तो nitration से पहले acylation क्यों कराया जाता है? तो उसमें आप आंसर लिखते हो इस NH2 group को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि जब हम इसका प्रोटेक्शन नहीं करेंगे तो ortho para के साथ मेटा प्रोडक्ट आता है, मेटा प्रोडक्ट हमको नहीं चाहिए होता है, इसलिए हम NH2 group को पहले एसाइल ग्रुप से प्रोटेक्ट कर देंगे, फिर nitration कराने के बाद दोबारा फिर हम इसको यहाँ से रिलीज करा देते हैं।
तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.